एक टाइम ऐसा था जब रोबोट मुवी को देख हम सभी ने ऐसे फीचर को इमेजन किया था जिसमें रोबोट स आर्टिफिशल इंटेलिजन्स की मदब से हम सभी के बोरिंग, रेपेटेटिव और रिस्की काम को इजी कर सकेंगे वैल ऐसी इमेजिनेशन हम सभी ने इलॉन मस्क का नाम सुनने से पहले की थी अपने सभी एक्स्ट्रा ओर्डिनरी मालस्टोन को इस्टैबलिश करने के बाद बिलियनेर इलॉन मस्क ने ऐसे ही रोबोट को बनाने की इंफोर्मेशन रिसेंटली हुए टेसला AI Day इवेंट में अनाउंस की जिसमें इलॉन का कहना था कि सून इयर 2022 में टेसला यूमिनोइट के प्रोटोटाइप बनाने वाली है ये अनाउंसमेंट इलॉन से पहले बहुत से बिलियनेर्स एंड टेक कंपनीज ने अनाउंस की है बट टेसला रोबोट को सबसे यूनीक बनाने वाली बात ये है कि रिसेंटली हुए टेसला इवेंट से पहले इलॉन मस्क हमेशा से ही AI और रोबोट को लेकर काफी ज़्यादा परेशानिया और फ्यूचर में AI रोबोट से होने वाली प्रॉब्लम की इंडिकेशन देते आए हैं जिसमें काफी ज़्यादा लोगों ने इलॉन की बातों पर बिलीव किया बट नव इलॉन खुद ऐसे रोबोट को बनाने की बात कर रहे हैं तो यदि इलॉन रियली में ऐसे रोबोट को बेड़ करना चाहते हैं तो ये रोबोट मुवीज में दिखाए गए नोटोरियस रोबोट की कमपैरीजन में कैसे डिफरेंट होंगे टेसला AI Day इवेंट में युमेनोड रोबोट की अनौसमेंट के साथ इलॉन मस्क ने फ्यूचर में आने वाले कम्प्यूटिंग AI और रोबोटिक जैसे चीजों से जूड़ी कई अनौसमेंट की इलॉन का कहना है कि उनकी इलेक्टरिक कार कमपनी टेसला जस्ट एक कार मैनुफैचरिंग कमपनी नहीं है and public की नज़रों में इस बात को प्रूव करने के लिए Elon Musk ने recently ऐसा announcement किया जो लोगों की नज़रों में Tesla की image को improve कर सके Currently Tesla world की best electric car company मानी जाती है जिसका reason है Tesla के पास मौजूद AI related data जिसकी मदद से ही Elon humanoid Tesla robot को reality में change करने वाले हैं जिसे नाम दिया गया है Tesla Bot event के according Tesla Bot का first prototype next year early 2022 तक ready किया जाएगा जो size में 5 feet and 8 inches tall होने के साथ around 58 kilos का होगा and Tesla के plans के according initially Tesla Bot at least 150 pounds approximately 68 kilos जितना weight easily lift कर सकेगा well इतना weight किसी robot के prototype की strength के लिए तो काफी है but what about the speed well Tesla Bot initial phases में approximately 8 km per hour की speed से ही travel कर सकेगा I mean walk and Tesla Bot के ऐसे features को improve करने के लिए Tesla अपनी factory में मौजूद automotive machines के hardware and software की मदद लेगी but Elon को ऐसे AI Bot I mean robot को बनाने की क्या ज़रूर थी well Elon काफी टाइम से robots और AI के combination से होने वाले potential खत्रे से केलफूर रहने के लिए कहते आए हैं but Tesla Bot को build करने के पीछे Elon का idea थोड़ा funny है and शायद इसलिए Tesla ने अपने robot को पूरी तरह से just mechanical help के लिए design किया है जो साथ ही हम सभी इंसानों के लिए friendly बनाया जा रहा है ताकि किसी unexpected event में यदि हमें Tesla robot से दूर भागना पड़े तो हम ऐसा easily कर सकें and इस तरह से Tesla Bot कभी भी इंसानों से जादा strong नहीं बन सकेगा Tesla Bot को बनाने का एक और reason है ऐसे कामों को एक robot से करवाना जो हम humans करने में जादा नखरे दिखाते हैं जैसे कि Tesla या फिर SpaceX factory में daily basis पर सेम तरह का कान repeat करना जो यदि किसी robot की मदद से करवाय जाए तो humans के लिए actually में much better and safe रहेगा जिसे obviously future में not only Tesla and SpaceX के employees बट normal लोग अपनी boring काम करने में इस्तमाल करेंगे Elon के according manufacturing process and autonomous driving features के कारण Tesla वर्ल्ड की largest robotic company है जो वर्ल्ड की सभी electric car company की comparison में एक real sci-fi movie में दिखाए गए features provide करती है कुछ ऐसे ही Tesla के interesting features को हमने अपनी previous वीडियो में अच्छे से discuss किया है जिसका link i button और description में दिया गया है So Elon के according Tesla के लिए इस तरह का useful and friendly robot build करना पूरी तरह से correct decision है Because यदि Tesla चाहती तो वो अपनी self driving car feature की मदद से मिलने वाले data को Just अपनी cars में ही इस्तमाल करती But Elon ऐसे data की मदद से society के लिए कुछ unique create करना चाहते थे जिसके अच्छे देन hopefully future में Tesla bot की मदद से देखने को मिलेंगे आपका क्या opinion है ऐसे robot के बारे में क्या Elon के सभी projects की तरह ही लोग Tesla bot का भी welcome करेंगे Elon के plans के according Tesla bot को build करने में Tesla अपने self driving cars में use की जाने वाली computer chips को इस्तमाल करती है साथ ही Tesla bot में Tesla cars की तरह ही सेम तरह के sensor भी install किये जाएंगे जो cars की तरह ही robot को अपने आसपास की चीजों के बारे में information provide करेंगे and इस तरह से अपने already successful technical parts को use करके Tesla market में मौझूद other robot competitors से जादा better robots को produce कर सकेगी जो automatically Tesla को robot industry में भी one of the finest बना देगा Also Tesla CEO कहते हैं कि Tesla humanoid robots इसलिए बनाना चाहती है because Tesla के पास इस तरह के perfect robots बनाने के लिए सभी तरह के tech related चीजे मौझूद है और यदि Tesla ऐसा नहीं करती तो world में कोई ना कोई जरूर Tesla की technology से ऐसा जरूर कर दिखाता Tesla bots की drawing company के AI day event के climax में public की गई जिसमें stage पर एक actual Tesla bot को भी show किया गया जो कि actually में just एक mannequin के अलावा कुछ नहीं था Tesla company को अपने unique and incredible ideas के कारण काफी जाना जाया जाता है जिसकी possibility को समझना एक normal and innocent इनसान के लिए sometimes मुश्किल हो सकता है जैसे की solar powered supercharger network and robotic snake style charger जो किसी भी Tesla कार को automatically charging से connect कर सकता है So इस तरह का humanoid robot build करना Tesla के लिए कोई बड़ी बात नहीं थी further AI day event में Tesla के autonomous driving के लिए vision based approach के बारे में भी discuss किया गया जो neural network के कारण Tesla cars को automatic driving के समय किसी भी तरह के traffic में self driving feature को better बनाने के लिए develop किया गया है Tesla AI के head Tesla के vision based approach को एक animal के architecture की तरह describe करते हैं जो अपनी birth के बाद एक जगा से दूसरी जगा move करना अपने आपको safe रखना और अपनी environment के बारे में learn करने जैसे task करता है Similarly Tesla का ये vision approach भी इसी तरह से काम करता है Later event में Tesla के neural network के development stages के बारे में भी discuss किया गया जिसमें Tesla car के brain यानि की visual context के architecture की working को explain किया गया जो autonomous driving के समय टेसला कार को road and आसपास मौझूद traffic environment के बारे में पूरी information टेसला कार के सभी direction से collect करके कैसे process करता है Even Tesla अपनी कार्स के लिए सभी mechanical components को neural system को ध्यान में रखकर build कर रही है जिसमें कार के सभी electrical components के साथ the brain of the autopilot and the most importantly car में मौझूद synthetic visual cortex मौझूद होता है जो कार के camera से ली गई visual information में मौझूद visual problems यानि की obstacles को autopilot के लिए solve करता है Meaning Tesla karts जब कभी autopilot पर driving की जाती है उस समय टेसला karts को दो problems face करनी परती है First road पर मौझूद driving से related signs and warnings and second road से जुड़ी problems And इन दोनों परिशानियों को solve करने के लिए Tesla engineers को एक special recurring network video model को यूज करना पड़ा जो driving के समय car को सभी तरह के visual information provide करता है ताकि Tesla car driving के समय कोई भी step लेने से पहले visual information को यूज करके traffic और road से जुड़ी predictions कर सके इस तरह की information अभी तो just Tesla car से जुड़ी है But जैसा कि हमने discuss किया Tesla ये सभी features अपने robot में भी implement करेगी जिसके next year prototype के लिए अभी से Tesla ने ऐसे features को अपनी cars में test करना शुरू कर दिया है जिसे bird eye view, navigation control, car में लगे 8 camera and various sensors की मदद से possible किया जाता है And also please stay tuned because ऐसे topic को हम अपनी future में आने वाली वीडियो में discuss करेंगे So आज की वीडियो में बस इतना ही आपका क्या opinion है ऐसे Tesla रोबोट के बारे में Share your feedback in the comment section down below Thank you for watching, until next time I'll see you next time